नमस्कार, मैं Dr.Hemant sharma आज आपको एक्यूट ब्रूसिलोसिस के बारे में बताने जा रहा हूं। तो इस वीडियो में हमारी मदद करेंगे गन्नू। तो आप अपना इंट्रोडक्शन दो गन्नू।
My name is Gannu Sharma. I am 9 years old. I read in fourth class.
ठीक है, चलो तो गन्नू हमारी मदद करेंगे। तो आज का वीडियो है एक्यूट ब्रूसिलोसिस। अगर आपको भी इस टाइप की बीमारी है, ये काफी रेयर होती है, तो WhatsApp number मेरा डिस्क्रिप्शन में है, कृपया डायरेक्ट कॉल ना करें, व्हाट्सएप पे जाके अपना अपॉइंटमेंट बुक करें, मैसेज करें व्हाट्सएप पे, ठीक है। तो गन्नू आप कुछ पूछना चाहेंगे एक्यूट ब्रूसिलोसिस से रिलेटेड?
Uh, acute brucellosis क्या होता है?
हाँ, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्यूट ब्रूसिलोसिस क्या होता है? देखो, एक्यूट ब्रूसिलोसिस में फ्लू लाइक सिम्टम्स आते हैं, जैसे कोई भी वायरल है, होता तो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है ब्रूसिला नाम से, ठीक है, ब्रूसिला नाम के बैक्टीरिया से ये एक्यूट इन्फेक्शन होता है, जिसमें बहुत थकान, कमजोरी, खांसी, जुकाम, जोड़ दर्द, बॉडी पेन, ये सब सिम्टम्स आते हैं, उल्टी, दस्त वगैरह, सारे सिम्टम्स नहीं हो, कुछ सिम्टम्स आते हैं। तो ब्रूसिला चार तरीके के होते हैं मेनली। तो आज हम ओवरऑल सभी के बारे में बताने जा रहा हूं मैं ब्रूसिलोसिस के बारे में। तो आप समझ गए कि ये बैक्टीरिया ब्रूसिला से होता है, तो उसको हम कहते हैं ब्रूसिलोसिस, जानवरों से इंसानों में होता है। और कुछ क्वेश्चन?
ये कैसे होता है?
हाँ, देखो, ये जानवरों से इंसानों में ट्रांसमिट होता है। कौन से जानवर से कैसे ट्रांसमिट होता है, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वो मैं समझाता हूं। जैसे गाय है, बैल है, इनसे ये इंसानों में आता है। बकरी है, भेड़ है, कुत्ते हैं, इनसे इंसानों में आता है। अब इंसानों में कैसे आएगा, ये रूट गन्नू ने हमसे पूछा है कि कैसे आता है, तो वो रूट ऑफ कॉज मैं आपको समझाता हूं। जब कभी भी कोई नॉनवेज खाता है, इसलिए मैं बताता हूं हमेशा वेजिटेरियन फूड सबसे बेस्ट है। जिम में कई लोग कोच बहस कर लेते हैं कि नहीं नॉनवेज बेस्ट है, पर मैं बताता हूँ वेज बहुत बेस्ट है, नॉनवेज नहीं है। ये उनको गलतफहमी है। कभी भी कोई मरीज बीमार होता है तो आपने सुना है किसी ने उसको नॉनवेज एडवाइस किया हो? नहीं, वेजिटेरियन ही एडवाइस करते हैं। क्यों? क्योंकि उसका कॉन्सेप्ट और वीडियो मैं अलग बनाऊंगा। तो समझो, जानवरों से इंसानों में आता है ये। कोई भी जानवर जो बीमार है, कमजोर है, जो ब्रूसिला नाम के बैक्टीरिया से ग्रसित है, उस जानवर को जैसे कोई बकरा ईद आई, बकरी खा ली, या जो भी है, मतलब कोई भेड़ खा रहा है, कोई बकरी खा रहा है, कोई गाय खा रहा है, ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं। कोई कुत्ता भी खा लेता है, हिंदुस्तान में नहीं विदेशों में तो खाते हैं, सुअर कुत्ता वगैरह सब खाते हैं वो, है ना। तो अब ये जानवर इन्फेक्टेड था ब्रूसिला से, इसके मांस को पकाया नहीं गया अच्छी आंच पे, तो क्या होगा, वही बैक्टीरिया उस आदमी में आ जाएगा। एक तो ये हो गया। दूसरी चीज, दूध से भी फैलता है। जैसे कोई बकरी का दूध पी रहा है, भेड़ का दूध पी रहा है, गाय का दूध पी रहा है, उस दूध को अगर अच्छे से पकाया नहीं जाए, गर्म नहीं किया जाएगा, तो वो बैक्टीरिया इंसानों में आ जाएगा। कोई चीज है या मिल्क मिल्क प्रोडक्ट्स हैं, तो उसको अच्छी तरह पेस्चुराइज नहीं किया गया है, तो इंसानों में ब्रूसिला नाम का बैक्टीरिया एंटर होता है। तो ये रूट है एनिमल एंड एनिमल प्रोडक्ट से। और कोई क्वेश्चन है आपका ब्रूसिला पे?
इसके सिम्टम्स क्या हैं?
हाँ सिम्टम्स जैसे बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या सिम्टम्स आएँगे, कैसे पहचाने ये ब्रूसिला है। पहले तो क्लिनिकल हिस्ट्री लेंगे हम पेशेंट का, क्लिनिकल हिस्ट्री लेंगे पेशेंट का कि भाई आपका कोई एनिमल प्रोडक्ट तो यूज नहीं किया था, कोई मीट तो नहीं खाया था, कच्चा जो पका हुआ नहीं हो ढंग से, या फिर कोई दूध पिया हो ऐसे जानवर का जो बीमार हो, या आपकी कोई कैटल फार्मिंग हो जहां पे जानवर रहते हैं वहां आपसे उनका मिलना जुलना होता हो, संपर्क रहता हो, तो ऐसा है क्लिनिकल हिस्ट्री, ठीक है। दूसरा इसमें सिम्टम्स मैंने बताया, जॉइंट पेन हो सकता है, arthritis symptom, brucella induced acute case में अर्थराइटिस सिम्टम्स आ सकते हैं, खांसी, जुकाम, सर दर्द, सांस फूलना, बदन दर्द, जोड़ दर्द, एंडोकार्डाइटिस हो सकता है, वो मैं अलग से बताऊंगा, थोड़ा अपन उसको बाद में जाएंगे। तो ये नॉर्मल जनरल सिम्टम है। ऐसा बुखार जो कि एंटीपायरेटिक से भी ठीक नहीं हो रहा हो तो ये ब्रूसिला का है। और कोई क्वेश्चंस हैं आपके सिम्टम्स के अलावा?
हम्म,
और कुछ पूछना चाहते हो क्या कि इसको डायग्नोस कैसे करें?
हाँ। हाँ।
ठीक है, तो इस एक्यूट ब्रूसिलोसिस हो गया है तो क्लिनिकल फीचर्स तो जनरली सभी बीमारियों में सेम आते हैं, एक जैसे ही होते हैं अधिकतर बीमारियों में। तो अब इसको हम कैसे पहचानें, ठीक है ना, कि ये ब्रूसिला डायग्नोस करें। तो क्लिनिकल सिम्टम सेम आ गया, हिस्ट्री ले लिया कि एनिमल एक्सपोजर था या कोई अनपका मीट खाया हो या कच्चा दूध पिया हो। तो अब हम क्या करेंगे, सीबीसी कराएंगे, उसमें डब्ल्यूबीसी ये सब काउंट कम हो जाते हैं, न्यूट्रोफिल काउंट्स वगैरह, उसके हेमोग्लोबिन भी कम होता है ब्रूसिला में। उसके बाद हम आईजीजी आईजीएम एंटीबॉडीज करके देख सकते हैं, एलएफटी करके देख सकते हैं, लीवर फंक्शन थोड़े से रेज्ड आते हैं, मेनली एसजीपीटी, ठीक है। उसके अलावा हम बोन मैरो कल्चर भी करा सकते हैं और ब्लड कल्चर करा के देख सकते हैं। ये सारी चीजें काफी इंपॉर्टेंट है डायग्नोस करने के लिए। उसके अलावा सोनोग्राफी करेंगे तो कई बार हिपेटोस्प्लीनोमेगाली भी होता है इसके अंदर। तो ये जनरल जनरल टेस्ट है जिससे हमें पता चल जाता है कि पेशेंट को ब्रूसिलोसिस इंफेक्शन है या नहीं है, ठीक है। हाँ तो गन्नू और कुछ पूछना चाहेंगे?
इसको ट्रीट कैसे करें?
हाँ, ये एक मुद्दे की बात है, इसको ट्रीट कैसे करें। देखो बैक्टीरियल इंफेक्शन है तो ट्रीटमेंट तो एंटीबैक्टीरियल ही होगा, पर मैं सबसे पहले बताता हूं लाइफ स्टाइल, डाइट और कॉज को ट्रीट करो। हो सकता है पेशेंट को आदत है बिना पका डायरेक्ट कच्चा दूध पीने की, तो उसको मना करो भाई हमेशा पका के गर्म करके दूध पियो, या कच्चा मांस खाने की तो उसको भी बोलो भाई पकाए अच्छे से फिर खाए, ठीक है। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। पहले प्रिवेंशन जरूरी है, फिर ट्रीटमेंट है, है ना। कॉज को हम एलिमिनेट करेंगे तो कॉज हमने हटा दिया, रूल आउट कर लिया, ये कारण था, अब इसका इलाज कैसे करें। एंटीबैक्टीरियल से ट्रीटमेंट होगा। एंटीबैक्टीरियल मतलब वो दवाइयां जो बैक्टीरिया को किल करती हैं। तो क्या सिंगल एंटीबैक्टीरियल बेस्ट है?
मैं कई जगह पे देखता हूं, कुछ पेशेंट मेरे से कांटेक्ट करते हैं कि हमारे पिताजी को ब्रूसिलोसिस हुआ एक्यूट, उनको सिर्फ डॉक्सी दे रहे हैं, हमने चार पांच डॉक्टर से और कंसल्ट किया, वो बोल रहे हैं सफिशिएंट नहीं है, ऐसे ट्रीट नहीं होगा, तो वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये जो इन्फेक्शन है एक्यूट ब्रूसिलोसिस, एक एंटीबायोटिक इस पे काम नहीं करता है, ध्यान रखें। डॉक्सी एक बहुत अच्छा एंटीबायोटिक है, टेट्रासाइक्लिन इसमें यूज होता है, पर सिंगल एंटीबायोटिक से क्या होगा, रिलैप्स होने के चांसेस बढ़ते हैं, कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस बढ़ते हैं ब्रूसिलोसिस में। तो इसमें कॉम्बिनेशन थेरेपी चलेगा, ट्रिपल रेजिमेंट चलेगा, स्ट्रेप्टोमाइसिन इंजेक्शन यूज कर सकते हैं, जेंटामाइसिन यूज कर सकते हैं, और थोड़ा सा लंबा चलेगा इलाज, पांच सात दिन में पेशेंट ठीक नहीं होने वाला। कुछ केस में अर्थराइटिस वगैरह है तो स्टीरॉइड्स भी हमें देना पड़ेगा, तो बहुत सोच समझ के अमीकासिन दे सकते हैं जल्दी रिजल्ट के लिए। कुछ केसेस में हम 45 दिन ट्रीट करते हैं, रिफाम्पिसिन नाम का ड्रग ऐड करना पड़ता है। इवन मैं खुद देखता हूं कुछ केसेस जिनमें सिर्फ डॉक्सी दे रहे हैं, तो वो पेशेंट बेचारे मेरे पास आते हैं और अपनी कंप्लेंट्स बताते हैं, तो मैं देखता हूं कि इनको ट्रीट बहुत अच्छे से करना चाहिए। इवन स्पॉन्डिलाइटिस, अर्थराइटिस भी उनको उससे एसोसिएटेड रहता है, ठीक है। मैंने कॉम्प्लिकेटेड केस भी देखे जिसमें एंडोकार्डाइटिस, मेनिंजाइटिस होता है, तो वो सारी चीजें उनको बहुत अच्छे से इनिशियल स्टेज में ही ट्रीट करें। हाँ तो गन्नू और कुछ पूछना चाहेंगे?
अगर इसको ट्रीट ना करे तो उसके साथ क्या होता है?
हाँ ये भी इंपॉर्टेंट है। जैसे बुखार आया, पैरासीटामोल ले रहे हैं, कोई नॉर्मल एंटीबायोटिक ले रहे हैं, ब्रूसिलोसिस डायग्नोस नहीं हो पाया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, और लंबे समय तक फीवर चलता ही जा रहा है, तो देखो ये रुकेगा नहीं, ये बढ़ेगा, आपको हार्ट में एंडोकार्डाइटिस कर सकता है, ब्रेन में मेनिंजाइटिस कर सकता है, कुछ केस में स्ट्रोक भी आ सकता है, पैरालिसिस भी हो सकता है, या परमानेंट जॉइंट डैमेज भी कर सकता है, आर्थराइटिस कर सकता है, आपके जॉइंट मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट कर सकता है अगर इसका ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं तो, और लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है, जान भी जा सकती है। पर देखिए अच्छे से इलाज हो, डायग्नोसिस हो गया तो आप खतरे से बाहर हैं, और भी सुपर एंटीबायोटिक्स यूज कर सकते हैं इसके ट्रीटमेंट में। अगर केस रेजिस्टेंट है, नॉर्मल एंटीबायोटिक पे काम नहीं कर रहा है तो, पर life style, diet, motivation, disease का नॉलेज इंपॉर्टेंट है। लास्ट में thank you, धन्यवाद, गुड बाय। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर ले। गन्नू कुछ कहना चाहेंगे?
Like, subscribe, share and comment.
Thank you.